So hey guys, welcome back to another video. दोस्तों ये है मेरे पास OnePlus Nord और अभी आप यहाँ पे देखेंगे कि OnePlus Nord में यहाँ पे Oxygen OS 12 के यहाँ पे stable update जो है आज रात ही से यहाँ पे स्टार्ट हो चुका है। अगर दोस्तों ये आपको नहीं मिला है तो आप लोग इसको कैसे डाउनलोड कर सकते हैं और इसमें आप लोग जो फीचर्स है वो यहाँ पे क्या क्या है वो मैं इस वीडियो में बता। सबसे पहले दोस्तों आप लोग अपना सिस्टम update में जाइए, यहाँ पे आप लोग का वर्जन जो है 11.1.10.10 होना चाहिए। यहाँ पे दोस्तों आप सिस्टम update चेक करेंगे तो एक नया update आ गया होगा। अगर आपने वो चेक भी कर लिया है और आपके सिस्टम में चार हज़ार एक एम बी का लगभग चार जी बी का जो update है वो नहीं आया है तो आप लोग क्या करेंगे। इसके लिए दोस्तों आप लोग प्ले स्टोर पे या फिर लिंक के डिस्क्रिप्शन में जाइए, मेरा टेलीग्राम लिंक जो है वहाँ पे मैंने दिया हुआ है इसका जिप फाइल, वहाँ से आप जा के इसको डाउनलोड कर सकते हैं। नहीं तो आप सिस्टम अपडेटर नाम का एप्लीकेशन को आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं प्ले स्टोर से। यहाँ पे दोस्तों आने के बाद आप लोग को सबसे पहले आप देखें कि यहाँ पे एक update जो है आ गया होगा, लेकिन अगर यहाँ पे update नहीं आता है तो यहीं पे आप लोग को एक सेटिंग का ऑप्शन दिख जाता है और यहाँ पर दोस्तों जो update करने के यहाँ पर तरीका है, update मेनू पे आपको क्लिक करेंगे तो यहाँ पे stable पे क्लिक कर देंगे और उसके बाद आप लोग को क्या करना है, नीचे में यहाँ पे जाना है। आप जैसे यहाँ पे एडवांस मोड पे यहाँ पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे आप लोग को एग्री करेंगे तो बैक अगर जाएंगे तो यहाँ पे आप लोग देखेंगे कि डाउनलोड का जो ऑप्शन है वो आप लोग को दे दिया गया है। तो यहाँ से आप जिप फाइल को आराम से डाउनलोड कर सकते हैं। सो यहाँ से आप लोग जिप फाइल जब यहाँ पे डाउनलोड कर लेंगे, आप लोग को यहाँ से सेटिंग में चलना है। सेटिंग में जाने के बाद आप लोग को यहाँ पे सिस्टम update में जाना है। वहाँ पे दोस्तों आप लोग को सेटिंग का ऑप्शन मिलेगा, लोकल अपग्रेड मिलेगा, इस पर आप लोग क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखेंगे कि ये आ जाएगा। अगर ये यहाँ पे ऐसे नहीं आता है तो आपको यहाँ से फाइल में जाना है। यहाँ पे दोस्तों आने के बाद आपका जो जिप फाइल है वो यहाँ पे डाउनलोड होकर यहाँ पे फाइल में आ जाएगा। सिंपली आप लोग को यहाँ से इसको कट कर लेना है या फिर कॉपी कर लेना है और इंटरनल स्टोरेज में आप लोग को इसको ले जाके पेस्ट कर देना है। ये दोस्तों यहाँ पे मेथड जो है बहुत लोगों को यहाँ पे करने नहीं आता है, तो वो आप लोग ऐसे करेंगे तो ये हो जाएगा। फिर से आप लोग सिस्टम update में जाएंगे और उसके बाद यहाँ पे सेटिंग पे क्लिक करेंगे, लोकल अपग्रेड पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखेंगे कि ये जो है आपका फाइल जो यहाँ पे आ जाएगा। सिंपली आप लोग जैसे इंस्टॉल करते हैं वैसे ही आप लोग सेम यहाँ पे प्रोसेस करेंगे, इंस्टॉल करेंगे और उसके बाद आपका जो है बूट होगा, देन आपका फ़ोन जो यहाँ पे स्टार्ट हो जाएगा और ये जो होगा stable update यहाँ पे होगा oxygen OS 12 का। सो दोस्तों इस वाले update में आप लोग को बहुत ही ज़्यादा यहाँ पे चेंजेस मिल जाता है। सबसे पहले आप यहाँ पे देखेंगे, आप जो है डायलर में जाते हैं, यहाँ पे कुछ कोड लिखते हैं तो आपका हिडन जो एप्लीकेशन है वो यहाँ पे आसानी से ये जो है आ जाता है। यहाँ पे दोस्तों इसका बेंचमार्क स्कोर यहाँ पे मैंने अभी यहाँ पे रन करके देखा था, तो अभी आप लोग यहाँ पे देखेंगे सिंगल में आप लोग को पाँच सौ अट्ठासी दिखा रहा है और मल्टी कोर में यहाँ पे पंद्रह इकतालीस यहाँ पे दिखा रहा है, जो कि बहुत ही अच्छा है। यहाँ पे इसको जो है खराब नहीं बोलेंगे। वहीं पे दोस्तों अगर हम बात करते हैं इसके कुछ और यहाँ पे फीचर्स के बारे में, तो यहाँ पे दोस्तों देखते हैं कि इसका जो फिंगरप्रिंट स्कैनर है उसको यहाँ पे जो है उसका एनिमेशन यहाँ पे चेंज कर दिया गया है। और ये जो है यहाँ पे जैसे ही आप अगर फिंगर लगाते हैं तो यहाँ पे चुई करके एक जो है आवाज़ आता है जो कि बहुत ही अच्छा लगता है। यहाँ पे दोस्तों अगर आप अगर कैमरा का बात करेंगे तो आप लोग यहाँ पे कैमरा जो है oneplus वाला ही आप लोग को अभी तक इसमें कैमरा देखने के लिए मिलता है, लेकिन इसका यहाँ पे यूआई जो है उसको चेंज यहाँ पे नहीं किया गया है। अब दोस्तों इसका जो अगर वर्जन देखेंगे तो यहाँ पे आप लोग को 7.0.30 यहाँ पे देखेंगे, जो कि यहाँ पे 6 पॉइंट कुछ से बहुत ही ज़्यादा यहाँ पे छलांग मार के आगे चल गया है, जो कि बहुत ही अच्छा बात है। लेकिन यहाँ पे फोटो जो है पहले ही के जैसे यहाँ पे आता है। इसके ऊपर मैं एक फुल रिव्यू यहाँ पे लाने वाला हूँ, तो आप लोग उसका यहाँ पे वेट करेंगे। वहीं पे दोस्तों आप यहाँ पे देखें कि स्मूथनेस जो है यहाँ पे बहुत ही अच्छा है। android 11 से android 12 जो है हमको यहाँ पे बेटर लग रहा है। मैं यहाँ पे इसको यूज कर रहा हूँ और अच्छा यहाँ पे लग रहा है। वहीं पे आप यहाँ पे देखेंगे इसमें एक चीज़ ऐड किया गया है जो है हैप्टिक का। तो अगर आप इसको इनेबल करना चाहते हैं तो आप साउंड में जा सकते हैं। हैप्टिक एंड टोन पे अगर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप लोग इसको बढ़ा घटा सकते हैं, जो कि बहुत ही अच्छी यहाँ पे लगता है, टुचुक टुचुक करके आवाज आता है। यहाँ पे दोस्तों आप लोग देखेंगे बैक जाएंगे तो यहाँ पे दोस्तों आप लोग को जो यहाँ पे बैटरी का यहाँ पे यूआई मिलता है वो यहाँ पे चेंज हो गया है। और यहाँ पे एडवांस मोड में जाएंगे तो यहाँ पे हाई परफॉर्मेंस मोड जो है आपको देखने के लिए मिलता है। तो जब भी आप यहाँ पे गेम वगैरह खेलेंगे आप इसको यहाँ पे इनेबल करेंगे तो बहुत ही अच्छा आप लोग को देखने के लिए मिलेगा। गेम स्पेस में भी यहाँ पे चेंजेस किया गया है बहुत सारा। तो यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे परफॉर्मेंस मोड जो है आप लोग को एक नया देखने के लिए मिलता है। और वहीं पे आप लोग जो है ए, बहुत ही अच्छे यहाँ पे मॉड्यूलेटर मिलता है वॉइस का, जिससे आप जो है वॉइस चेंज भी आप कर सकते हैं। ये दोस्तों उन लोगों के लिए बहुत ही काफ़ी यहाँ पे मददगार होगा जो यहाँ पे पबजी या फिर बीजीएमआई खेलते हैं उनके लिए। यहाँ पे दोस्तों आप देखें कि इसका जो यहाँ पे पूरा एफपीएस वगैरह है वो यहाँ पे सभी कुछ यहाँ पे बताता है। तो इसके ऊपर भी एक डेडिकेटेड वीडियो आने वाला है। आप यहाँ पे इस इसको जो है सेव करिए और हमारे चैनल को यहाँ पे सब्सक्राइब करके रखिए, क्योंकि मैं जल्द ही एक वीडियो लाने वाला हूँ। यहाँ पे दोस्तों आप देखेंगे कि पहले जो है आप लेफ्ट यहाँ से आप स्क्रॉल करते थे, यहाँ पे हिडन स्पेस होता था जहाँ पे आप जो है एप्लीकेशन को हाइड कर सकते थे, लेकिन अब जो है उसको यहाँ से हटा दिया गया है। अब आपको यहाँ पे प्राइवेसी में जाना पड़ता है और यहाँ पे आप लोग को ऐप्स लॉक, यहाँ पे प्राइवेसी लॉक, यहाँ पे हाइड एप्लीकेशन का आपको ऑप्शन जो है देखने के लिए मिल जाता है। सबसे अच्छा मेरे को एक बात यहाँ पे लगा, पहले क्या था कि जो आपका लॉक स्क्रीन है उसी से आप लोग को सभी चीज़ जो यहाँ पे लॉक होता था, तो एक अगर किसी को पता चल जाता था तो यहाँ से वो जो है चेंज हो जाता था। लेकिन अब जो है सभी के लिए यहाँ पे अलग-अलग कर दिया गया है और हाइड एप्लीकेशन में जाके आप जो है कोई एक नंबर यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं और जब आप उसको जो है डायल करेंगे अपने गूगल डायलर में तो वो जो है आपका यहाँ पे खुल जाएगा। वहीं पे दोस्तों आप यहाँ पे देखेंगे कि यहाँ पे जो है पूरी तरीका से हमारा जो है यहाँ पे यूजर इंटरफेस को यहाँ पे चेंज कर दिया गया है। और आपका ये यहाँ पे कोई भी अगर चीज़ है, जैसे कि मान लीजिए विजेट हो गया या फिर कोई भी अगर यहाँ पे आपका जो है आइकन वगैरह, इसको आप जो है अब बहुत ही अच्छा तरीका से यहाँ पे कर सकते हैं कस्टमाइज, जैसे कि आप रियलमी या फिर कलर ओएस में आप करते हैं तो उसी के जैसा पूरा यहाँ पे फील जो है अब ऑक्सीजन ओएस में उतना नहीं रहा। यहाँ पे दोस्तों आप देखें इसको आप जैसे आप करना चाहते हैं आप वहाँ पे वैसे आप इसको कर सकते हैं। अब दोस्तों हम बात करते हैं यहाँ पे आगे में, तो चलिए मैं एक बार से यहाँ पे सेटिंग में चलता हूँ और सेटिंग में जाने के बाद आप लोग को मैं यहाँ पे दिखा देता हूँ।
अब दोस्तों आप यहाँ पे लिखेंगे सेल्फ, जो कि मैंने यहाँ पे इनेबल नहीं करके रखा है और आशा करते हैं कि आप भी यहाँ जो इनेबल है इसको नहीं करके रखेंगे। ये दोस्तों होता क्या है कि जब भी आप जो है नोटिफिकेशन पैनल को ऊपर से नीचे खींचेंगे तो हमेशा जो यहाँ पे सेल्फ आ जाता है और इसमें आप लोग को यहाँ पे डेटा या फिर नोटपैड या फिर कितना आपने जो है स्टेप चला है वो सभी चीज़ आप लोग को दिखाएगा और इसको भी यहाँ पे इम्प्रूव कर दिया गया है। इसलिए मैं दोस्तों इसको ऑन नहीं करके रखता हूँ कि जब भी मैं ऊपर से नोटिफिकेशन पैनल को नीचे करता हूँ ये जो है यहाँ पे सेल्फ ओपन हो जाता है। अब दोस्तों एक और यहाँ पे चेंजेस किया गया है। आप यहाँ पे देखें कि वॉलपेपर सेक्शन जो है उसको यहाँ पे चेंज कर दिया गया है और आप जो है यहाँ से कोई भी वॉलपेपर को चूज कर सकते हैं। वहीं पे दोस्तों आप लोग को एक थीम स्टोर जो है वहाँ पे नया यहाँ पे देखने के लिए मिलता है, जो कि आप में से कोई भी यहाँ पे नहीं यूज करने वाला है। मैं तो यहाँ पे उसको यूज नहीं करने वाला हूँ। मोर पे आप क्लिक करेंगे तो आप पहुँच जाएंगे यहाँ पे थीम स्टोर में, और ऐसे अगर नहीं पहुँच रहे हैं तो आप लोग को यहाँ पे डेडिकेटेड एक एप्लीकेशन दे दिया गया है, जिसके मदद से आप जो है यहाँ पे पहुँच जाएंगे वॉलपेपर वाले सेक्शन में या फिर थीम वाले सेक्शन में। अब दोस्तों एक और चीज़ यहाँ पे अगर आप देखेंगे कि कलर ओएस 12 में यहाँ पे कॉल मैसेज वगैरह और जो भी यहाँ पे आप जो है रिकॉर्डिंग करते थे उसको यहाँ पे जो है परमानेंटली यहाँ पे बैन कर दिया गया है। अगर इसके ऊपर कोई उपाय आता है तो मैं आपको ज़रूर से बताने वाला हूँ। इसके बाद आप लोग यहाँ पे देखेंगे कि स्मूथनेस जो है android 11 से android 12 में यहाँ पे बहुत ही अच्छा कर दिया गया है। अब लेकिन एप्लीकेशन को आप जो है 90 हर्ट्ज पे यहाँ पे जो है स्विच आप नहीं कर सकते हैं। अगर आपको स्विच करना है तो आप हाई परफॉर्मेंस में ही रख सकते हैं। यहाँ पे दोस्तों हम नेक्स्ट यहाँ पे आगे की तरफ यहाँ पे बढ़ते हैं तो अभी आप लोग यहाँ पे देखेंगे कि पर्सनलाइजेशन जो है यहाँ पे आ गया है। पहले यहाँ पे कस्टमाइजेशन था, अब इसको जो है पर्सनलाइजेशन यहाँ पे कर दिया गया है और एक ही चीज़ में आप लोग को सभी चीज़ कर दिया गया है। जैसे कि आप यहाँ पे देखेंगे एओडी स्क्रीन में आप लोग को बहुत सारे यहाँ पे चेंजेस तो नहीं किया गया है, जो यहाँ पे पहले से था वही सही किया गया, लेकिन ईच का जो यूजर इंटरफेस है उसको यहाँ पे चेंज कर दिया गया है। इस वाले थीम पे स्टोर पे आप क्लिक करेंगे तो थीम में आप चल जाएंगे और वहीं पे अगर आप चाहते हैं यहाँ से इसका जो कैनवास एओडी में अगर कुछ सेट करना है तो वो भी आप यहाँ से कर सकते हैं। आइकन वगैरह को आप जो है यहाँ से बहुत ही अच्छे तरीके से यहाँ पे आप कस्टमाइज कर सकते हैं, जो कि बहुत ही अच्छा बात है, लेकिन उतना हमको यहाँ पे पसंद नहीं है। यहाँ पे दोस्तों जो ऑक्सीजन ओएस है यहाँ पे ये कलर ओएस की तरफ एकदम से यहाँ पे बढ़ चुका है और उसी के यहाँ पे रास्ते पे ये चल रहा है। अब दोस्तों इसके बाद अगर आप यहाँ पे देखेंगे, मैं यहाँ पे आप लोग को सेटिंग में ले जाता हूँ। सेटिंग में ले जाने के बाद आप यहाँ पे देखेंगे कि यहाँ पे डार्क मोड जो है उसको में भी आप लोग को कुछ यहाँ पे चेंजेस किया गया है। तो यहाँ पे अगर आप सेटिंग में जाते हैं, मैं यहाँ पे डार्क मोड को यहाँ पे लिखता हूँ तो यहाँ पे देखें ये डार्क मोड आ गया है। और इसके बाद आप जो है यहाँ पे क्लासिक है और एक जो है आपके यहाँ पे डार्क मोड है। तो यहाँ पे अगर आप दोस्तों डार्क मोड पे अगर आप क्लिक करते हैं तो अब आपको यहाँ पे डार्क मोड का एक यहाँ पे सेटिंग मिलने वाला है, जिसमें आप लोग को तीन चीज़ दिया जाएगा। एक है यहाँ पे एक्सट्रीम का, एक है यहाँ पे मीडियम का और एक है इन्हांस का। तो अगर आप इन्हांस में करते हैं तो एकदम से आपका डार्क मोड जो है यहाँ पे ब्लैक हो जाएगा। और वहीं पे दोस्तों अब थर्ड पार्टी एप्लीकेशन में भी ये जो है सपोर्ट करने लगा है। सो दोस्तों इसके ऊपर एक डेडिकेटेड वीडियो आने वाला है, आप उसका इंतजार करें। ये दोस्तों वीडियो कैसा लगा, इस वीडियो को आप लाइक कीजिए, चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर से प्रेस कर।